हेलो एब्रिवन मैंने तीश आप देख रहे हैं एक चांप ट्रीक दोस्तों 90,000 से अधिक प्रात्मिक सिक्षकों की नियोजन परिकिलिया पर हाई कोट ने लगाई रोक जी हां 90,000 प्रात्मिक सिक्षकों की बहाली होनी थी विहार में शूवे में जिस पर हाई कोट ने जो है रोक लगा दी है यह नियोजन काफी विवाद में रहा है जी हाँ इससे पहले जो है नियोजन नोटिफिकेशन जारी किया गया जिसमें जो है कुछ अभ्यार्थियों का था कि डियलेट वालों को जो है सामिल किया जाए तो उसके बाद जो है फिर गौवर्मेंट ने इसका स्कूल में 90,000 के से अधिक सिक्षकों के नियोजन की परकिरिया पर दतकाल रोक लगा दी है साथ ही हाई कोट ने राज सरकार से 4 सिटंबर तक जवाब तलब किया है कोट ने राज सरकार को यह बताने को कहा कि बिग्यापर निकालने के बाद क्या नियमों में बदलाव हो श सुची को जारी नहीं करेगी यानि कि इसकी जो है नियोजन नहीं किया जा सकता है नया धिस डॉक्टर अनिल कुमार उपध्याई की एकल पीठ ने नीरज कुमार वाण कि रिट याजका पर बुद्धभार को सुनवाई करते हो यह निर्देश दिया सिक्षा विभागने 15 जून से 31 अगस तक 90,000 प्रारंविक सिक्षकों के नियुक्ति के लिए संसोधी नियोजन कार्ज करम जारी किया गया था यह चिक करताओं की और से अधिवक्ता दिनु कुमार और इतुराज ने कोट को भताय कि राज सरकार ने 15 जून 2020 को एक आदेश पारित कर रहा है कि दिसंबर 2019 में CTET पास अभ्यार थी इस नियोजन परिकिरिया में भाग नहीं ले सकते कोट को बताय गया कि यह नियोजन कार्ज करम 2019 का ही है NCTE से मायनता प्राप्त संस्थाओं से जिन्होंने 18 महीने का DL8 कोर्स प्राप्त किया था उन्हें भी इस नियोजन परिकिरिया में आवेदन देने का अधिकार पटना हाई कोट ने एक डिटी आज का पर सुनवाई के बात दिया था हाई कोट के उस आदेश के आलोक में सिक्षा बिभाग ने NCTE वो सरकार के अनमायनता लेते हुए नई अधि सुचना जारी की थी इस उचना में नियोजन परिकिरिया में उपरुक डियलेट अभ्यर्थी सही दिसम्बर 2019 में उतिन हुए सयुक टीटी अभ्यर्थियों को भी आवेदन देने का मौका सरकार ने आठ जुन को दिया था इसके बाद सिक्षा बिभाग ने 15 जुन 2020 को जारी अपने बिभागिया अधिस से यह असपष्ट किया कि वर्तमान नियोजन कारिजकरम में सिर्फ उपरुक डियलेट अभ्यर्थी का ही आवेदन मान होगा और दिसम्बर 2019 में उतिन हुए सयुक टीटी अभ्यर्थी को निय कराते हुए उसे और शमबेदानि करार देने और उसे निरस्त करने की मांग कोट Says सही कि कोट ने रासरकार को कहा है कि यदी संभव में कानूनी संसोधन कर पूरे विवाद को विराम्लाल लगा सकती है, इस मामले पर अगली सुनबाई drives सिटंबर की होगी. जी हाँ दोस्तों यह जो है 2019 से 20 में 20 आ गया लेकिन अभी तक जो है भरती हुई नहीं है जो कि यह भरती आपको जुलाई से अगस्ट तक कम्प्लीट करना था चैन की परकिरिया लेकिन इस पे हाई कोट ने बिराम लगा दिया है अब जो है इस गौवर्मेंट में तो उमीद जाए और नेक्स जो है इसका डेट एक्स्टेंड किया जाए दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक और सेर्ज जरूर करें थेंक यू फू बाचिंग वीडियो